नवशिकार मैं हूँ लीला स्वागत है आपका हमारे चैनल में आज का विशय है वर्ष दोजार तेई में देव शैनी अकाशी काव है नती जून को है जा फिर ती जून को है पूजा का शौमूर्थ क्या है पार्न का शौमूर्थ क्या है देवशायनी काश्ची के दिनभागवान विश्नु की विदी-वत-फुजा करने के साथ बार्थ रखने से शोफ़गलों की प्राप्ति होती है हिंदु दर्म में हर एक काश्ची का विशेश महत्व है हर साल चौवी काश्ची पढ़ती है जिसमें से हर मास दो काशी पढ़ती है हिंदू पंचांग के इंसार जेश्ट मास के छुकल पक्ष को पढ़ने वाली काशी को देवशैनी काशी कहा जाता है इसके लावा इसे अशाड़ी काशी और हरिशैनी काशी भी कहा जाता है शांच्तरों की अंसार मानना जाता है कि देवशानिकाषी से ही बगवान विश्नु चार मास के लिए शीर शागर में जोग निंद्रा में रहते हैं और श्रेष्टी का संचार बगवान शेप को देते हैं इसी के साथ सावन मास चुरू हो जाते हैं इस जानिये देव शानी काशी किती थी शुम्बूर्त बगवान विश्णू के जोग निंद्रा में जाने वाले चार मास को चातर मास कहते हैं लेकन इस साल देख मास पाढ़ने के कारण चातर मास चार नहीं वालके पांच मा के पढ़ रहे हैं इस दरान मागलिक और शो कामों को करने कीमना ही होती है पांच माँ भाद देव उठनी का आशी के दिन भगवान विश्नु जोग निद्रा से जाग जाएंगे ओर फिर स्रेष्ठी का संचार करने लगेंगे अब मैं बात करूँ गी देव शाहिनी का आशी का रखा जाएगा और पूजा का शौम मूर्थ क्या है और हरीवासर समावत होने का समा क्या है दोजार तेई में देवशाइनी काशी का वर्त नती जून दोजार तेई गुरू वार के दन रखा जाएगा अकाशी तिति रंब होगी नती जून सुवा तीन वजकर ठारा मिंट पर और अकाशी तिथी समावत होगी सुभा ती जून सुभा दो वजकर ब्याली मेंट पर पार्ण का समा होगा ती जून दुपहर एक वजकर अड़ताली मेंट से चार वजकर शत्ती मेंट पर पार्ण तिथी के दन हरी वासर समावत होने का समय सुबा आठ वजकर बी मेंट का है पूजा का शौमूर्थ सुबा पांच वजकर शब्बी मेंट से सुबा साथ वजकर ग्यारा मेंट तक और सुबा 10 वजकर 40 मिन्ट से दपहर 3 वजकर 4 मिन्ट तक का पूजा का शोब मूर्थ है सर्म में देवशायनी काशी का विशेश महत्व है क्योंकि इस दिन से अगले 4 मास के लिए बगवान शिरीहरी विश्णु जोग निद्रा में चले जाते हैं इसके साथ ही मांगलिक और शवकारियों में पावंदी लग जती है देवशायनी काशी के दिन भगवान विश्णु की पूजा करने से हर संक्ट दूर हो जाते हैं और पापों का नाश हो जाता है इसके साथ ही मोक्ष की प्रावति होती है इस बर्त को कारने से सभी मानों कामनाएं पूर्ण होती हैं देवशैनी काशी सबसे मत पूर्ण काशी है बर्तों में से एक जिसे पहली काशी के रूप में भी मनाया जाता है इस अकाशी को पूरी शर्दा वाव से जो ह्यक्ति रखता है तो उसे सुख सम्रीदी शांती पूर्ण जीवन का आशीरवाद मिलता है संसार्क सुखों को भोगने के बाद वे आंतमे मोख्ष को प्राप्त करता है वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए थाइक्स पर वाच्छिं इस वीडियो